हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सब ठीक से होंगे। तो बच्चों, अभी हमने फाइनल टर्म का सिलेबस पूरा करना है। तो जो हमारा सिलेबस छूटा है, वह आपने अच्छे ढंग से करना है। साथ ही साथ मैं कुछ बच्चों को बोलना चाहूँगी जिनके असाइनमेंट टाइम टू टाइम नहीं आ रहे हैं। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने सारे के सारे असाइनमेंट्स टाइम टू टाइम हमें जल्द से जल्द भेजें। ठीक है बच्चों? तो चलिए, अब हम अपना आगे का सिलेबस शुरू करते हैं। चलिए। बच्चों, आज हम आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तक सृष्टि का जो हमारा पाठ अधूरा रह गया था, पाठ ग्यारह, आगरा की सैर, उसे पूरा करवाते हैं। चलिए, शुरू करते हैं। चलिए बच्चों, ये पाठ आप हम यहाँ से पढ़ेंगे। पिछले पेज तक हमने पिछली बार कर लिया था, अब यहाँ से शुरू करेंगे। ठीक है? वे ताजमहल देखकर बाहर आए तो पापा ने ताजमहल की कहानी सुनाई। मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज़ की याद में यह शानदार इमारत बनवाई थी। यह संगमरमर के पत्थरों से बना है। इसे बनवाने में कई वर्ष लगे थे। यह संसार के सात अजूबों में से एक है। इसे देखने के लिए देश विदेश से लोग आते हैं। पास ही बाज़ार भी था, जहाँ संगमरमर के छोटे छोटे ताजमहल और प्यारे प्यारे खिलौने बिक रहे थे। पापा ने सृजन को संगमरमर का छोटा सा ताजमहल खरीद कर दिया। उसके बाद वह दयालबाग का मंदिर देखने गए। मंदिर में अनोखी और सुंदर कलाकारी पूरे साल होती रहती है। अगले दिन फतेहपुर सीकरी और सिकंदरा देखने का प्रोग्राम बना। फतेहपुर सीकरी में लाल पत्थर से बने विशाल और सुंदर महलों को देखकर सृजन चकित हो गया।
वहाँ से लौटते समय सब लोग सिकंदरा गए। सृजन के पापा ने बताया, यह मुगल बादशाह अकबर का मकबरा है, जिसे उन्होंने स्वयं अपने जीवन काल में बनवाया था।
अगली सुबह लौटते समय।
पापा ने सृजन को आगरा के बारे में लिखी एक सुंदर पुस्तक खरीद कर दी। सृजन ने पापा से कहा, मैं इसे घर जाकर पढ़ूँगा। पापा ने कहा, बिल्कुल ठीक, और अपने मित्रों को भी ताजमहल के बारे में बताना। हाँ पापा, मैं तो उन्हें देखने की भी सलाह दूँगा। पापा हंस पड़े। चलिए बच्चों, ये पाठ हमने यहाँ तक पढ़ लिया है। अब मैं आपको इसका सार बताती हूँ, ठीक है? बच्चों तो इस पाठ में मैंने आपको पिछली बार बताया था ना कि सृजन नाम का एक लड़का है और वह अपने मम्मी पापा को बोलता है कि उसने ताजमहल देखना है। तो उसके मम्मी पापा एक प्रोग्राम बना लेते हैं ताजमहल देखने का। तो फिर सृजन क्या है, वो ताजमहल देखने आगरा पहुँच जाता है, ठीक है? इतना मैंने आपको बता दिया था। तो अब आगे क्या है, जब वह लोग ताजमहल देखकर बाहर आ जाते हैं तो उसके पापा ने क्या किया, उसे ताजमहल की कहानी सुनाई, ठीक है। एक मुगल बादशाह था जिसकी बेगम थी मुमताज़। तो मुगल बादशाह जो शाहजहां था, उसने अपनी बेगम मुमताज़ की याद में यह शानदार इमारत, यानी कि ये शानदार जो इमारत ताजमहल की थी ना, वह बनवाई थी। ये सफ़ेद संगमरमर के पत्थरों से बना है। इसे बनवाने में ना बच्चों कई साल लगे थे, ठीक है। ये संसार के सात अजूबों में से एक माना जाता है। ये ताजमहल क्या है, संसार के सात अजूबा मतलब हैरान करने वाली चीजों में से एक माना जाता है, ठीक है बच्चों। इसे देखने के लिए लोग देश विदेश से आते हैं, बाहर के देशों से भी लोग इसे देखने आते हैं। इसके पास में ही बाजार भी था जहाँ ऐसे ही छोटे छोटे संगमरमर के छोटे छोटे ताजमहल खिलौने के रूप में बनाकर लोग बेच रहे थे। वहाँ पर बहुत प्यारे प्यारे खिलौने भी बिक रहे थे। ठीक है? पापा ने सृजन को एक वैसा ही संगमरमर का छोटा सा ताजमहल लेकर खरीद कर दिया। उसके बाद वह लोग कहाँ गए? दयाल बाग का मंदिर देखने। ठीक है बच्चों, कहाँ गए थे? दयाल बाग का मंदिर देखने। मंदिर में अनोखी और सुंदर कलाकारी मतलब सुंदर कलाकारी मतलब आ, जैसे पत्थर को तोड़ तोड़ कर छोटा बारीक काट कर सुंदर सुंदर चित्र बनाए होते हैं उस टाइप की कलाकारियाँ की हुई थी और पूरे साल होती रहती थी। अगले दिन फतेहपुर सीकरी और सिकंदरा देखने का प्रोग्राम बना। फतेहपुर सीकरी में बच्चों लाल पत्थर से बने हुए बड़े विशाल और सुंदर महलों महल हैं। फतेहपुर सीकरी में क्या है? विशाल मतलब बहुत बड़े और सुंदर लाल पत्थर से बने हुए महल हैं। उन महलों को देखकर सृजन एकदम चकित हो गया, हैरान रह गया। वहाँ से लौटते समय वह सिकंदरा गए। सृजन के पापा ने उसे बताया था कि सिकंदरा में बच्चों क्या है? मुगल बादशाह अकबर का मकबरा है। मकबरा मतलब ये लोग जैसे मरने के बाद जहाँ इन्हें दफनाया जाता था, उसके ऊपर एक इमारत बनाते थे, उसे मकबरा बोलते हैं। ठीक है बच्चों? जिसे उन्होंने स्वयं अपने जीवन काल में बनवाया था। तो अकबर ने उसे अपने स्वयं जीवन काल में मतलब जब वह जीवित था तो उसने वह अपने लिए बनवाया था। अगली सुबह लौटते समय, जब अगली सुबह वह वहाँ से लौट रहे थे तो पापा ने सृजन को आगरा के बारे में लिखी एक सुंदर किताब भी खरीद कर दी। सृजन के पापा ने कहा सॉरी, सृजन ने पापा से कहा कि मैं इसे घर जाकर पढ़ूँगा। पापा ने कहा, बिल्कुल ठीक है, घर जाकर पढ़ना और अपने दोस्तों को भी ताजमहल के बारे में बताना कि तुमने यहाँ क्या क्या देखा। तो सृजन ने कहा कि पापा, मैं दोस्तों को तो ज़रूर बताऊँगा और साथ ही साथ उन्हें ये सलाह भी दूँगा कि तुम भी जाकर ताजमहल ज़रूर देखना। तो सृजन के जो पापा हैं, वह हंस पड़े। ठीक है बच्चों, अब आपको पता चला ना इस पार्ट में क्या है। इस पार्ट में है हमने ताजमहल की सैर की, साथ ही साथ सिकंदरा और उसकी आ, क्या बोलते हैं दयालबाग के मंदिर, ये सब इसमें पार्ट में बताया गया है। ठीक है बच्चों, चलिए आप अच्छे से इसे पढ़ने का अभ्यास करिएगा। चलिए बच्चों, ओके बच्चों, बाय बच्चों।
तो बच्चों, आज मैंने आपको आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तक सृष्टि का पाठ ग्यारह पूरा करवाया है, आगरा की सैर। इसे आपने बड़े ही अच्छे ढंग से पढ़ना है। तो चलिए, ओके बच्चों, बाय, थैंक यू.